हलो नमस्कार अरदाव सलाम सस्वीकाल केम छो कसे काई के रोहा लेके नाची यहां सब कई सनवानी हावर यू कैसे हैं आप लोग केमो नाचो मनक काम खमागनी हो कुम केमती अच्छंती की खबोर उमीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे स्वस्त होंगे दुरूस्त होंगे और आपका समय बहुत मजे में बीत रहा होगा मित्रों आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूँ मकर रासिफल मार्च दोहजार बाइस के बारे में मार्च का महिना सुरू हो चुका है आज से ही आज एक मार्च है सबसे पहले इस नव वर्स के नव महिने में इस चवर आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करे और आज एक मार्च को जिनका भी जन्मदीन है जिनका भी सालगीरा है कुछ भी विसेश ओकेजन है तो उनको मेरे तरब से बहुत बहुत हार्दिक बधाई सुभकामनाएं और वो लोग ऐसे ही उत्थान करते रहें वो लोग ऐसे ही जिन्दगी में जो है सुआगे बढ़त दे रहें मित्रों आज के इस वीडियो में हम सब मिल करके ये चर्चा करेंगे और स्रवन करेंगे कि इस महिने में कौन सा ग्रह आपके लिए अच्छा रिजल्ट देने वाला है और कौन सा ग्रह आपके विपरीत में खरा है कौन सा वो ग्रह है जो आपके साथ बैट करके आपको पुलंदी के उचाई तक ले जाना चाहता है और कौन सा वो ग्रह है जो आपके बिरोध में आगर के आपको तवाह करना चाहता है आपको तहस नहस करना चाहता है इन सभी बातों के बारे में हम चर्चा अवश्य मित्रों ये जो आप सामने में कुंडली देख रहे हो ये मकर रासी वालों की गोचर कुंडली है लगन कुंडली नहीं है ये सिर्फ गोचर कुंडली है जिसका आर्थ ही होता है कि जो चलाएमान है जो बदलते रहता है समय के साथ लेकिन लगन कुंडली कभी नहीं बदलती वो फिक्स है वो ऐसा ही रहेगा जब आपका जर्म हुआ तब से लेकर के जब आपके मृत्यू हो जाएगी तब वो इसे ही रहेगा और आपके उपर में उसी ग्रह का प्रभाब पढ़ेगा चाहे ये ग्रह तारे नक्षत्र अपनी अपनी दिसा जगह क्यों आप परिवर्तित करते रहें मूल वो है जैसे कि नाराइन मूल है बिश्नु उनके अंस है राम अंस है क्रिश्न अंस है हम सब उनके अंस है तो हम सब अंस है मूल सिर्फ नाराइन है उसी प्रकार से आपका जो वो लगन कुंडली है मूल सिर्फ व और बांकी जितने भी फलादेश रासी फलकाया आप देखते हैं वो सब अंसमात्र है और उसका यही कारण है कि आंसिक फलादेश आप पर में लागू होता है अब देख लो एक चीज़ समझने की बात है कि जिस किसी भी बेक्ति के कुंडली में अभी बहुत ही बढ़ियां ब अगर अभी मैं देखूंगा आपको फलादेश करूंगा अगर गोचर में भी अच्छा समय चल रहा है तो उसके जिन्दगी में चार चांद लग जाएगा उसको आगे बढ़ने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोप पाईगी लेकिन अगर लगन कुंडली में बहुत जादा बिपरीत इस्थिती चल रही है खराब समय चल रहा है उसकी जिन्दगी तहस नहस हो गई है तो ये गोचर कुंडली में भले ही बरे से बरे राजियोग क्यों न बन जाए भले ही कितना अच्छा सा अच्छा फला देश क्यों गोचर कुंडली में रासी फल में वे सौब परिशत लागू होगा तो जूट बोलते हuumмगे आप सब बार बार कमेंट आता है गुर्देब आप जो बता रहा है वो सौब परिशत सच लागू हो रहा है मेरे उपर में ऐसा ही हो रहा है जैसा है आप कह रहा हैं लेकिन वो ल अंसिक सिर्फ अंसिक फलादेश ही घटित हो सकती है अंसिक फल ही आप पर में लागू होगा क्योंकि आज मैं अगर मकर रासी का मार्च का रासी फल बताने जा रहा हूँ तो मकर रासी के सिर्फ बेक्ती इस वीडियो को देखने वाले आप एक ओडियंस नहीं हो जितने भी लाखो करोरो लोग हमारे साथ जुरे हुए है अधवा जुरे हुए है भी या नहीं लेकिन जितने भी दुनिया में लाखो करोरो अरबो लोग है वो सब जो मकर रासी के उन सब पर में इसका अंसिक फलादेश लागू होगा तो क्या आप ये गैरंटी ले सकते हो क ये कहीं फलादेस करोरो अर्बो लोगों पर में लागू हो जाए ये संभव ही नहीं है ये संभव ही नहीं है और ये हो ही नहीं सकता तो क्या होगा तो आप कहोगे कि मैं ये रासी फल देखता क्यों हूँ फिर आप रासी फल बनाते क्यों हो तो रासी फल मैं इसी लिए बना तक लागू होता है इसलिए मैं गोचर कुंडली का निर्वान करता हूँ और आपको बताता हूँ आईए अब अपना जो मूल बिसा है जो मूल चर्चा है उसको सुरू करते हैं और आपको जानकारी देता हूँ आप देख रहे हो कि पर्थम भाव में सुर्ज बुद्ध मंग और सनी देवता बैखे हूए हैं पर्थम भाव में ही दो दो राजियोग का निर्वान हो रहा है अगर मूल कुंडली में दो दो राजियोग का निर्वान हो जाए और उसका समय उस वेक्ति को अगर जिंदगी में मिल जाए नाम नहीं पताऊंगा यसे कुछ दिन पहले ही एक राजियवाल की कुंडली देखी दो दो राजियोग प्रभल राजियोग मालभ विनामक राजियोग हतो यसिस दिधि थी कितना विशिष्ट राजयोग हो गया ना उसके पास चंद्रमा था ना सूरी था एकदम ना ही किसी पापग्रा की दृष्टी थी इतना मूल त्रिकोन और इतना विशिष्ट राजयोग वो बन गया उस व्यक्ति को राजिपाल बना दिया और वो व्यक्ति राष्ट पती तक बनेगा मैंने उनका फलादेश कर दिया है नाम नहीं बताओंगा तो आईए बताता हूँ आपको सबसे पहले हम लोग सूरी से चर्चा आरंभ करेंगी सूरी आपके कुंढली में एक मारक गराह है अच्छे गराह के तौर पर में नहीं जाने जाएगे सूरी स्कुंडली के अस्टम भाव के मालिक हैं और दुतिये भाव में बैठे हुए हैं और तिर्तिये भाव में बैठे हुए हैं दुतिये भाव में 14 मार्च तक रहेंगे और 14 मार्च के बाद तिर्तिये भाव में चले जाएंगे इसलिए सूरी का प्रभाव आपके उपर में इस महिने में मगर रासी वाले दो और तीन और आठ और नौ भावगरी गाड़ी गलत रिजल्ट नियटिव रिजल्ट की आपको प्राप्ती होगी क्या क्या प्राप्त होगा तो वो सुनो जैसे की दूसरा भाव 14 मार्च तक सूरीदेव रहेंगे तो दूसरा भाव होता है बैंक बैलेंस का धन धन और संपत्ती का जिसको कहते हैं कि धन का भाव होता है पहला तन और दूसरा धन जिसको धन आप कहते हैं वो कौन सा धन है वो आपके बैंक बैलेंस वाला धन है वो आपका जो हैसो जो जमा पुंजी है वो उसका धन है मित्रों इसलिए स्टूरी नारायन आपको पैसा 14 माज तक किसी हालत में जमा नहीं करने देंगे नहीं बोलना चाहिए ऐसे लेकिन अगर मैं आपको खुस करने के लिए कुछ अच्छा बोल दूँगा अथवा कुछ बुरा बोल दूँगा आपको दुखी करने के लिए तो जोतिस बिद्या के साथ वो हमारी गद्दारी हो जाएगे और गद्दारी हमें कबूल लेए इसे लिए आपकी खुसी अथवा आपका दुख से मेरा कोई लेना दिना नहीं है जो सच है सिर्फ वो ही आपके सामने रखूँगा तो सूरी देव आपके धन को खर्च करवाने की कोशिस करेंगे जमा पुंजी आपके हाथों से निकालने की कोशिस करेंगे पैसा जमा नहीं रहने देंगे आज अगर सो रुपे जमा करने की कोशिस करोगे सूरी नाराएन की चौदध तारीक तक है सीख पाया आप पर में है कि सौ में से पचास निकाल लेने की कोशिस करेंगे सत्तर असी नब्बे अथवा सौ में से सौ भी निकाल लेंगे आपका कुछ नहीं चलेगा वहाँ पर म ऐसा सूरी के कारण होगा दूसरा भाव धन के साथ साथ आपके बानी का भी होता है जो मैं बोल रहा हूँ लोग कहते हैं कि आपकी बानी पर में शुक्र का वास है जो बात करते हो वो लग जाती है लोगा करसित हो जाते है अगर आपके बानी पर में भी किसी सुक्र बुद्ध ब्रस्पती इन सब की द्रिष्टी हो अथवा इन में से कोई भी ग्रह बैठे हो तो आपकी बानी भी एसी होगी जिससे कि अपने आप लोग आकरसित हो जाएगी लेकिन यहां पर में उल्टा है कौन बैठे हुए है तो आपकी बानी पर में आग बैठा हुआ है बागाद सुरी बैठे हुए है और सुरी क्या है आग है करवाहट है अगनी तत्यो है वो इसलिए आपकी बानी से आग का आवास होगा ऐसा लगेगा कि आपकी बातें इतनी कर भी हो गई है 14 मार्च तक कि दिल को चीर दे किसी को भी जूट नहीं बोलोगे ये भी तै है जूट भी नहीं बोलोगे क्योंकि सूरीदेव बैठे हुए है बानी पर जूट बोलने नहीं देंगे लेकिन बोलोगे सच ही लेकिन ऐसा सच बोलोगे जो लोगों के दिल को दुखा देगा कहा गया है कि सत्यंग प्रियंग ब्रियाद यानि कि हमेशा सच तो बोलना चाहिए लेकिन वो सच बोलना चाहिए जो मीठा हो। हमेशा मीठे सब्द का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि एक जगह पर में निम्बू का एक किसी भी बड़े पातर से जो है वहां पर में सो हजार चीटी आ करके जबा हो जाएए ऐसा क्यों क्योंकि वो मीठा है इसलिए सच बोलेंगे आप निश्चित तोर पर बोलेंगे क्योंकि ये सूरी नारायन बैठे हुए हैं यहां पर में लेकिन सच करवा बोलेंगे तीखे सब्द का प्रयोग करेंगे क्यों इसरा भाव आपके बानी के साथ साथ आपके परिवार का भी होता है परिवार अर्थात आपके रिष्टेदार रिष्टेदार अर्थात आपके कुटुम जो भी लोग आपके जुरे हुए हैं आपके परिवार के साथ जुरे हुए हैं वो सब लोग और जिसके कारण से जो है इस समय में पड़िबार में भी कलह की इस्थिति को स्टूरी देवता उत्पन करने की कोशिस करेंगे पड़िबार में भी टेंसन तनाब बनाएंगे दान पुन्नी भी करवाएंगे तीखा और करवा भोजन करने का आप प्रयास करोगे मसालेदार आँख से सम्बंधित अगर किसी भी प्रकार की परेसानी है तो इस समय में वो ज़्यादा परेसान कर सकती है और साउधान नहीं तो परोसी के साथ भी टेंसन तनाब होने का योग बनेदार 14 मार्च तक सूरी देव की साथमी द्रिष्टी अस्टम भाव पर पड़ेगी गुदा मर्ग उसकी परेसानी इस समय में बढ़ जाएगी और वो परेसानी उनको ज्यादा 14 मार्च के बाद सूरी देव आपके कुंडली के थीसरे भाव में आ जाएंगे यो 14 मार्च से पूरे महिने यहीं पर रहेंगे जो आपके लिए अच्छा नहीं है जैसे कि तीसरे भाव में आते ही आपके परिस्रम को बरहा देंगे आपके प्राक्रम को बरहा देंगे आपके धैरी को कमजोर कर देंगे गुप्त सत्रू को एक्टिवेट कर देंगे छुपा हुआ दुस्मन आपको ज़्यादा परिसान करने की कोशिस करेगा आपको मैं बता दूँ कि ये तीसरा भाव आपके गले का होता है, नाक का होता है, सरदी जुकाम का भी समस्या कुछ आपके सामने में आ सकता है इसके साथ मी दृष्टी नवम भाव उपर में भाग्य का सपोर्ट कम लेने देंगे, धर्म का पालन कम करोगे तिर्थ यात्रा वगईरा करने में पड्शानी का सामना करना पड़ेगा, यस में कमीं सबस्वाल से टेंसन तराब का योग बन सकता है सिक्षा सिक्षा का जो आपका आस्तर है सिक्षा में जो बृद्धी होना चाहिए उतरो तरागे बटना चाहिए उसमें भी सुरिदेव कमी ला करके छोड़े उसको भी सही तरीके से आपको आगे नहीं जाने देंगे ये सूर्य देव का जो है सो महिमा है आपके लिए मित्रों सपने भी कुछ खराब आ सकते हैं और ब्राम्वन आचार रिसी मुनी संत महत्मा का आसरिवाद भी इस समय में आपको बहुत कम मिलेगा ये सूरी के कारण ऐसा होगा इसलिए आपके लिए अनिवार है कि इस महिने में हर रवी बार को कम से कम सूरी को जल दे अथवा संभब हो तो दैनिक रूप से असनान करने के बाद सूरी को जल दे मित्रों और अगर संभब हो तो ओम आदित्याय नवह मंत्र का एक माला नहीं तो उसका आधा नहीं तो वो भी ना हो तो साथ बार कम से कम जाफ कर लिया करें परतेक रवी बार को अथवाडेली आपके लिए अच्छा रहेगा शूरी के बाद जो है अब हम लोग मंगल की चर्चा करेंगे क्योंकि मासिक रासी फल में चंद्रमा की चर्चा नहीं होती नहीं होती का आर्थ ये नहीं है कि मासिक रासी फल में चंद्रमा का प्रभाब आपके उपर में नहीं परता है चंद्रमा का प्रभाब हमारे उपर में सबसे ज़्यादा परता है जिसका चंद्रमा कुंडली में कमजोर रहता है वो व्यक्ति इमोशनली बरा कमजोर हो जाता है वो रेंडम रो देगा रेंडम हस देगा रेंडम गुसा में आ जाएगा यनि कि इमोशनली बहुत बीक होता ह लेकिन जिसका चंद्रमा मजबूत होता है वो ब्यक्ति बरा ही जो है इमोशनली स्ट्रॉंग होता है तो अब हम लोग मंगल की चर्चा करेंगे मंगल का क्या दिब प्रभाव है आपके उपर में देख लो और इसे मंगल आपके लिए एक समगरा है अच्छागरा नहीं होता ह है मगर लगने वालों के लिए मगर रासी वालों के लिए या खराब भी नहीं होता है सम का मतलब ही होता है कि बरावर मिला जुला करके चलने वाला लेकिन ये जो मंगल है आपके कुंडली में आपके मस्तकपर में ही उच्चिका वैठा हुआ है उच्चिका मंगल अगर किं साथ-दस में त्वाब के कुंडली में रूचक नामक पंच महापुरुस राजयोग का निर्मान होता है मूल रूप से आपको मैं बता दूँ जितने भी जोतिस के छात्र है जो सीख रहे है राजयोग पंच प्रकार के ही होते हैं मूल रूप से ओइसे तो हजारों प्रकार के आपके सामने में आ जाएंगे लेकिन मूल रूप से पंच प्रकार के ही राजयोग होते हैं जिसको कहा गया है पंच महापुरुस राजयोग इसलिए मंगल देवता के कारण आपके कुंडली में एक राजियो बन रहा है वो क्या है? रूचक नामक राजियो मंगल देवता इस महीने में अपने राजियो का पूरा प्रियाम आपको देने की कोशिस करेंगे जैसे में क्या? तो मस्तक पर्मे विराजमान है तो मंसिक रूप से बड़ा मजबूत बनाने का आपको प्रियास करेंगे। बहुत स्ट्रॉंग दिमागी तोर पर में आप से जादा स्ट्रॉंग अभी विक्ति आपको नजर ही नहीं आएगा। आप इतना क्विक और सही एक्संट डिसिजन लेने में सक्षम हो जाएंगे कि दूसरा आपके सामने टिक नहीं पाएगा। आपके बुद्धी विवेक का भी भाव क्योंकि मस्तक का ही भाव पहला होता है तो विवेक का भाव तो पहला हो गा है। तो विवेक का सहाराया आप इतना मजबूती के साथ लेंगे इतना बेहतरीन तरीके से विवेक का इस्तेमाल करेंगे कि लोग देख करके सन रह जाएंगे। सन मतलब आश्चारित चकित हो जाएगे। इसलिए मंगल देवता आपके विवेक में बृद्धी करेंगे। आपके कैरेक्टर को भी बढ़ियां बना करके रखने का प्रयास करेंगे। सील सुभाब भी बढ़ियां रहेगा। लेकिन एक चीज बता दूँ कि बिहम्रता का भाव भी पहला ही होता है। लेकिन मंगल देवता आपको बिनम्र नहीं रहने देंगे। क्यों? क्योंकि मंगल देवता आग है। अगनी है मंगल देवता और अगनी है मंगल देवता तो मंगल देवता अगनी हो करके कहां बैठे हुए है। तो आपके मस्तक पर में। मस्तक पर में अगर गुस्सा को बैठा दिया जाए तो क्या होगा हर वक्त गुस्सा आएगा तो जिसके कारण से जो है बिनम्रता में आपकी निश्चित तोर पर में मंगल देवता कमी ला देगे बड़ी मारमिक बात बता रहा हूँ अच्छा पहला भाव जो होता है आपके गर्व का भी होता है कुछ जिंदगी में ऐसे काम कर लिए जिसके कारण से परिवार वाले लोग खुद भी आप पर में गर्व करते रहते हैं ऐसा कर लिए जिसके करण से जब बुढ़ापा भी आ जाता है तब भी लोग करते हैं अरे मैं तो उस समय में ये कर देता था यानि कि उनको उस बात पर में गर्ब है उनके मन में ये है कि मैंने जो ये काम किया है ये कोई साधारन काम नहीं है ये बहुत ही बिशिष्ट काम है ये भाव उनके मन में आ गया अर्थात उनको इर्बातों पर में गर्व हैं गर्व है तो वही गर्व करने लाइक काम इस महिने में मंगल देवता के राज योग के कारण कोचर का फ्लादेश ये कहता है कि आप भी करेंगे मित्रों ये जो भाव है पहला कहा जाता है कि पहला भाव तन का होता है यनि कि हमारे सरीर का सरीर के अलग अलग पार्ट का भाव अलग अलग होता है लेकिन तन सरीर का भाव जो है सो पहला होता है पहला जिसके कारण से तन यनी की सरीर को मंगल देवता स्वस्त रखने का प्रयास करेंगे, सरीर को मंगल देवता जो है सो बहुत ही मजबूत बनाने का प्रयास करेंगे, मंगल के समान जो है स्ट्राम और ताकतवर आपका सरीर इस महिने में महसूस होगा। मंगल की मित्रों मूल रूप से ऐसे तो और भी दृष्टियां होती है लेकि मूल रूप से पुर्ण दृष्टी तीन ही होती है चार, साथ और आठ तो मंगल की चतूर्थ दृष्टी अपने ही रासी पर पर रही है यनि कि आपका जो कुंडली का जो चौथा भाव है वहां पर में एक लिखा हुआ है आप देख रहे हैं एक लिखा हुआ है अर्थात वो घर मेश रासी का हो गया और मेश रासी का हो गया तो इसका अर्थ ही हो गया कि उसके स्वामी मंगल हो गया अपनी द्रिष्टी अपने घर पर अगर कोई व्यक्ति डालता है तो वो उसको कितना सुरक्षित रखेगा कितना बृध्धी करेगा इसको कहने की आवश्चता नहीं अगर आपका ही दूसरे जगह पर में बैठे हुए हो और आपका नजर जो है अपने ही घर पर में अपने दर्वाजे पर में अपने रूम को देख रहे हो तो आपका क्या होगा कि वहाँ पर से अगर कोई चोर एक सिक्का भी ले जाना चाहेगा तो आपकी द्रिष्टी उसको पर जाएगी और आप उसको नहीं ले जाने दो देख यह कैसे होगा तो यह मंगल देवता के कारण होगा आपके कारण होगा और वही बात जो है यहाँ पर में पड़ेगी यनि कि मंगल की द्रिष्टी जो है सो आपके कुंडली के चौथे भाव पर में पड़ेगी तो जमीन दिलवाने की कोशिस करेंगे क्योंकि चौथा भाव जो है जमीन का होता है नहीं या तो जमीन खरीदने की प्लानिंग कर सकते हो या जमीन खरीद भी सकते हो अधवा जो जमीन पहले से है उसी का उपहोग करोगे उसका सुख प्राप्त करोगे इसके अलावा चौथा भ मकान कब बनेगा मैं अपने नाम से जमीन कब लूँगा अथवा अपने नाम से जमीन कब लूँगी मेरे पास गारी कब होगा अपना फोड बिलर टू बिलर कब आएगा बहुत प्रस्णाते हैं हमारे पास में मैं गारी तो अभी चड़ रही हूँ अथवा चड़ रहा हूँ लेकिन मुझे मन चाहा गारी कब मिलेगा मन चाहा मकान जैसा मैं चाहता हूँ वो कब मिलेगा मुझे तो अगर आपके कुंडली में बता दूँ कि चौथे भाव में कोई सुर्ग्रा बैठा हुआ है मजबूत ग्रा बैठा हुआ है और वो योग कारग्रा है बढ़ियां फल देने वाला ग्रा है और उसका प्रियट जब भी कुंडली में आ जाए महादसा आंतरसा प्रतियंतर जमीन का भी योग बन रहा है मकान का भी योग बन रहा है अचल संपत्ती प्राप्ती का भी योग बन रहा है और बाहन का भी योग बन रहा है ये सब किस कारण से तो ये सब मंगल देव के कारण रूचक नामत पंच महापुरुस राज योग जो बन रहा है इस कारण से ये भौतिक सुख का भी होता है तो भौतिक सुख में भी मंगल देवता खूब बृद्धी करेंगे बहुत बृद्धी करेंगे जैसे भौतिक सुख में क्या आज घर का पैंट करवाना है थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था यह पैंट को चेंज करवा दिया यह भौतिक मन में बिचार आया आपने एक टेवल लगा दिया अचा और सब तो ठीक है लेकिन परदा बढ़िया नहीं है एक परदा जो है दूसरा लगाना है ये क्या है इससे आप संतुष नहीं हो सुख ले रहे हो लेकिन भौतिक सुख में आप बिद्धी चाह रहे हो तो इस परदा को भी चेंज कर दोगे नहीं कुरसी बढ़िया नहीं है दूसरा कुरसी लगाना है कुरसी को भी चेंज कर दोगे इसी लगाना है पंखा लगाना है इत्यादी एनी थिंग एल्स कुछ भी आपको करना है तो वो भौतिक सुख में भी प्रिद्धी करवाएंगे मंगल लेक्ता आपको बतादूं कि यह जोथा भाग आपके मां का भी होता है अगर आपकी माता कहीं किसी जगह पर में काम करती है, किसी पद पर में है तो ये मान करके चलो कि उनको भी बिशेश मान सं्मान प्रतिष्ठा आपके भागे से मिलने जा रहा है अगर वो कोई काम नहीं करती है और स्वास्त है तो इस समय में आप ये मान करके चलो कि उनको स्वास्त लाव मिलेगा और वो सारडिक तोर पर में कुछ राहत महसूस करेगा सातमा भाव किस चीज का होता है आपके बिवाह का होता है आपका बिवाह कम होगा किस समय में होगा कैसे पती मिलेंगे कैसी पत्नी मिलेगी क्या विवाह के बाद आपके जीवन में कोई बहुत बरा बदलाब हो जाएगा क्या आपका विवाह लंबे समय तक टिकेगा अथवा कुछ ही समय बाद तूट जाएगा क्या पती-पतनी के बीच में संबंध बहुत बढ़िया नहीं रह पाएगा इन सब का विचार सात्मे भाव से ही करते हैं जन्मकुंडली में अगर कोई भी पापक ग्रह आपके सात्मे भाव में बैठा हुआ है कोई भी मारक ग्रह आपके सात्मे भाव में बैठा हुआ है जो आपके लिए अच्छा फल देने वाला है ही नहीं तो आप ये मान करके चलें, कि अगर जन्म कुंडली के सब्तम भाव में सनी, राहू, केतू, अधवा कोई भी मारक ग्रह बैठा हुआ है, अधवा उसकी द्रिष्टी है, तो बैवाहिक जीवन में मूल रूप से आपको निश्चित तोर पर में वो परिशान करें, यहां पर म क्या है, कि मंगल रूचक नामक पंच महापुरुस राज योग बना रहा है, और मंगल की सात्मी द्रिष्टी सब्तम भाव पर में है, और सात्मा भाव जो है, किस चिजगा होता है, हमने आपको बता दिया, लेकिन यहां पर निगेटिव फलादेश नहीं है, ऐसा नहीं है कि मंगल लगन में बैठ गया, पर फ्रव्तम भाव में बैठ गया तो मंगलिक दोस बन गया तो अब तो इस व्यक्ती के जीवन में लिभिन्न प्रकार की परेसानी आजाएगी, कदाव नहीं आएगी परेसानी, यहां पर मैं मंगलिक दोस भी लागु नहीं होगा यहां पर में रूचक नामक पंच महापुरुस राज योग बरिया जो सभी दोसों का अंत कर देगा मंगल से संबन देगा मंगल की साथमी दृष्टी सब्तम भाव पे पर गई आपके बिवाह का भी योग बन गया और इस महीने में अगर आपकी कहीं पर में बिवाही इस महीने में हो जाएगा बहुत लोगों का जिनका बिवाह हो चुका है उनको जीवन साथी का सुख प्राम्ट होगा बैवाहिक जीवन का आनंद ले पाएंगे बैवाहिक जीवन यनि कि दामपत जीवन अच्छा वितेगा पती-पतनी के बीच के संबंध को भी म मंगल बढ़ियां रखने का प्रयास करें यह जो सात्मा भाव है आपके दैनिक रोजगार और बेबसाय का भी होता है दैनिक रोजगार अर्थात जहां से आपको डेली का इनकम है जहां पर में रोज कुछ पैसा लगाया रोज कमाया इस प्रकार के जो लोग है और मकर रासी क है तो मंगल उनको सपोर्ट करेगा दैनिक रोजगार के छेत्र में आपकी उत्रोतर बिद्धी करेगा आपके बैपार को आगे बढ़ाएगा और आप कुछ और पैसा कुछ और पैसा कुछ और पैसा कमाने लगेंगे यह सात्मा भाव आपके प्राइवेट पार्ट का भी ह ताके कारण उससे सम्मंधित प्रिसानी में आपको राहत देखने को मिलेगी और आप बेहतर महसूस करेगी ये जो सात्मा भाव है ऐसे तो दुस्मन का भाव छठा होता है लेकिन वो दुस्मन है सिर्फ वो सिर्फ सत्रू है लेकिन सात्मा भाव आपके पर्त्यक्ष सत्रू का होता है जो दुस्मन आपसे सामने से टकराने की हिम्मत रखता है, जिसके कलेजे में इतनी ताकत है कि आपके सामने आकर कि वो टकरा सके, उस दुस्मन का भाव सात्मा होता है, जैसे कि चलो चुरो. तो उस प्रकार के दुस्मनों से भी टक्राने की छमता है आपकी इस समय में बढ़ जाएगी और वो दुस्मन भी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा कहा गया है कि जाके राखे साईयां मार सके न कोई बाल न बांका कर सके जो जग बैरी हो पूरा दुनिया भी अगर बैरी हो जाए और जिसके कुंडली में ऐसा ऐसा राजयोग बन गया जिसको भगवान तयार हो गए ग्रह तयार हो गया देवता तयार हो गए परत्यक्स उसको दूसरा कौन क्या बिगार सकता है संभव ही नहीं है सवाल ही फैदा नहीं होता उसी प्रकार से भी आपके उपर में मंगल देवता पूर्न रोप से हावी है और बिराजमान है पंच महापुरूस राजयोग में से रूचक नामक राजयोग को ले करके तो जिसके कारण से आपका कोई कुछ एक बाल भी माका नहीं कर पाएगा ये मेरा गैरिंटी है आपक तब तो आप जब गलत करना सुरू करते हो तो आपका बरदान भी छीन हो जाता है और आपको उसका नियेटिव परिणाम भूगतना पर जाता है ऐसे बहुत इक जाम पल है मंगल की आठमी द्रिष्टी अस्टम भाव पर रही है इस समय में तो वैसे विश्युद्ध की स्थिती चल रही है हर तरफ दुनिया त्राहिमाम त्राहिमाम का पुकार लगा रहा है कल ही मैं देख रहा था एक किताब में था कि सनी और मंगल की जब युती आएगी जब युती होगी तो दुनिया में बयनकर युद्ध का आगाज हो जायेगा कल ही देख रहा था हो सकता है तो मगल और शनी की यूती होगी और बहयंकर युद्ध का अगाज हो जाएगा और आज वही इस्थिती है हमारे पुर्वाचारियों ने पहले ही जोतिस के महारे विद्वानों ने दैवग्यों ने पहले ही लिख दिया कि मंगल और सनी की युथी होगी और ऐसे मैं इसको कम्मिनीटी में डाल दूँगा आप जाकर के देख लेना वहाँ पर लेगा कि भयंकर युद्ध का आगाज हो जाएगा और आज वही इस्थिती है यूक्रेन में और रूस में भयंकर युद्ध के इस्थिती च्री हुई है और ये युद्ध कहीं और जादा बिपरीत इस्थिती नहुद्पन नकाने क्योंकि मंगल और सनी की युती बन चुकी है यहाँ पर में जो उस देश के लिए बढ़िया नहीं है उसके लिए अस्टम भाव उपर में द्रिश्टी पर रही है तो कुछ विदेश से जिनका कारोवार चलता है उनको यह मंगल फाइदा पहुचाने की कोशिस करेगा उनको भिदेश में रहने वाले लोगों को अब जहाँ पर में विश्युद्ध चल रही है जहां पर में भाहिमकर्युद्ध का आगाज हो चुका है वहाँ पर में क्या ही फाइदा होगा लेकिन उसके अलावा जहां भी जो लोग होंगे जाहन बच गई हो इसे जगा पर में तो कम फाइदे वाली वाद नहीं है उसको घाटे का सौधा नहीं कहीं है तो आपके लिए जो है ये बराही उत्तम और बहुत ही अच्छा जो है संकेत रहें तो मंगल के लिए आपको किसी भी प्रकार क तक कुंडली के प्रथम भाव में रहेंगे जो आपके बुद्धी को बढ़ा ही स्ट्रॉंग बना करके रखेंगे दिमाग को बहुत तेज बना करके रखेंगे और सात्मी द्रिष्टी इनकी सप्तम भाव उपर में तो पती पतनी के संबंध को भी अच्छा बनाने का प्र कि सूरी देव आपके बानी में आग बोल देंगे और आप इतने करवे सब्द का परियोग करोगे कि लोगों का दिल चीर दोगे। दूसरे तरफ मैं ही कह रहा हूँ कि बुद्ध बैठ जाएगा छे मार्च के बाद बानी में मीठा पर ला देगा। अब आप कहोगे कि ये कैसी बहकी बहकी बाते कर रहे हूँ आप एक तरफ कर रहे हो कि बानी बड़ी तीखी हो जाएगी दूसरी तरफ कर रहे हो कि बानी मीठी हो जाएगी ये क्या बकवास किये जा रहे हूँ आप ऐसा कि बुद्ध देवता के जाने के कारण वहाँ पर में बैठने के कारण आपकी बानी जितनी ज़्यादा तीखी होनी चाहिए अब वो उतना तीखा नहीं हो पाएगा उसमें आपको कमी नजर आएगी और बानी का जो है प्रभाव करवे से हलका मीठे की योड बढ़ेगा पडिबार में जो सूरी देव पुर रोप से टेंसन तराव की इस्थिती उत्पर्ण करने जा रहे थे बुद्ध देवता के वहां जाते ही और इसे सूरी देव के सामने बुद्ध देवता का कुछ नहीं चलेगा ये भी तै है लेकिन फिर भी प्रभाव में कुछ न कुछ त धंलाव का योग बनाएंगे सुरी देव जो भैंकर एक्सिडेंट का योग बना रहे थे उसमें बुद्ध देवता कमी ला देंगे अब जहां पर में हाथ तूटना था हाथ में चोट लगकर के बाद खत्म हो जाएगी चोविस मार्च तक बुद्ध देवता यहीं दूसरे भाव में रहेंगे छे मार्च से चोविस मार्च के बाद बुद्ध देवता चले आएंगे आपके कौनली के तीसरे भाव में यानि की मीनरासी मीनरासी में आते ही खुजा में बल का एहसास हो जाएगी सरीर में ताकत खत्म कर चुके हैं इसके प्रभाव को यानि कि आपके भुजा के बल को खम कर चुके हैं आपके प्राक्रम को निगेटिव बेव में ले जा चुके हैं आपको गले से सम्मंदित नाक से सम्मंदित परेसानी दे चुके हैं गुप्त सत्रू के द्वारा आपको परेसान करवान का प्रयास कर चुके हैं लेकिन बुद्ध देव के पहुचते ही हमारे यहां एक कहावत है कि पान नहीं तो पान का डंटी भी सही उसी प्रकार से सूरी देव के प्रभाव को बुद्ध देवता पुर्ण रूप से खत्म करने में तो सक्षम नहीं है लेकिन उसके प्रभाव म बुद्ध के बाद अब हम देव गुरु ब्रहस्पती की चर्चा करेंगे देव गुरु ब्रहस्पती आपके कुंडली के दूसरे भाव में बैठे हुए है और ये एक प्रबल मारग्रा है सुड़ी देव के पक्ष में आ गए है यहां पर में डिवाइड हो गया गरहों का अब सुर्ज और बुद्ध नहीं सुर्ज और गुरु दोनों मिल करके दूसरे भाव को तवाह करने का प्रयास करें सावानी नियम जोतिस का ये है कि जहां पर में भी सुर्ज नहीं बुद्ध गुरु और सुक्र बैठ जाए उसके प्रभाव को बहुत अच्छा कर देते हैं बहुत बढ़ियां फल देते हैं लेकिन बिशेश नियम के तादि ये खंडित हो गया कि ये एक इसकुंडली का मारग्रा हो गया और गुरु कभी भी इसकुंडली में इस भाव में बढ़ियां फल कदाप नहीं देंगे तो गुरु के कारण भी वही बात होगी जो सूरी के कारण होई धनहानी का योग बानी में बानी पर में तो बिरस्पती जरूर बैठ गए लेकिन वो आपके बानी का एक होता है कि एक पत्रकार वो बन जाता है एक लेखक वो बन जाता है जो अच्छे सब्दों का मीठे सब प्रियोग करते हुए बढ़ियां प्रभाव देता है लेकिन जिसके बानी पर में जिसके लेखन सक्ति का जो किताब बगेरा लिखने का भाव होता है वो होता है आपका नौमा तो जिसके लेखन सक्ति पर में अथवा दूसरे भाव पर में बानी पर में ऐसे मारक ग्रह का बा तो वही बात ये विरस्पती देवता बानी पर में तो हैं सरस्पती का बास तो बानी पर में है लेकिन उसको मीठे तोर पर में प्रस्तूत ना करके करवे तोर पर में ये प्रस्तूत करेंगे परिबार में भी कुछ कला के इस्तिति उत्पन करेंगे बैंक बैलेंस करने में इसकी पंचमी दिष्टी चठे भाव पर में तो दुस्मन से भी कुछ परेशान करवाएंगे, कुछ चिंता में भी रखेंगे, कुछ हिल्थवाई यिसु का भी सामना करना पड़ेगा और हो सकता है भगवान ना करे जिस व्यक्ति का केस मुकदमा कर्ज वगेरा चल रहा है तो उसको थोड़ी सी परेशानी और बढ़ा देंगे इसके सात्मी दिष्टी चठे भाव पर में अब एक तरफ से बिदेश से कुछ धम लाव का योग मंगल देवता बना रहे थे उस लाव को अब ये कम कर देंगे क्योंकि बिरस्पती की सात्मी दिष्टी चठे अश्ट पर में तो पिता के साथ जो है कुछ ट्यंसंतराव का योग बन जाएगा पिता से कुछ मत्भेद की स्थिति उत्पन हो जाएगी इज़त परतिष्ठा मन सम्मान में कमी आ जाएगा अधिकार के लिए लरने तक की नौवता साथ लिए इसलिए साउधा बिरस्पती के लिए इस महिने में आपको चाहिए कि बिरस्पती वार के दिन पीले रंग के चीजों का दान करें नहीं केला हो तो पीले रंग का एक दो चोड़ेट ही एक रुपया का ले ले उसको फोर करके मीठे वाले को छीटी को डाल दें अथ्भा समसे बढ़िया और उत्तम की मंत्र का आपके लिए इस कुंडली में एक बहुत ही अच्छे ग्रा है शुक्र भी आपके मस्तक पर में विराजमान है चेहरा से एक दिब विजोती बाहर आएगी और चेहरा इतना आकर्सक और सुंदर लगेगा कि बांकी लोग आपसे अपने आप बाचीत करते हुए देखते हुए ह प्रियास कर रहे थे उस बिनम्रता को सुक्र लाएगा और पती पतनी पर में द्रिष्टी पर गया तो दांपत्य जीवन को भी अच्छा रखने का प्रियास करेगा सनी क्या करेगा तो सनी भी इसमें सस नामक पंच महापुरुस राजयोग का पर्थम भाव में निर्मान कर रहे हैं जिसके कारण से ये भी बुद्धी विवेक को बड़ा स्टॉंग करने की कोशिस करेंगे सनी की तीसरी द्रिष्टी तीसरी भाव पर में तो अब सूरी देव जो आपके प्राक्रम को नियेटिव बे मिल जले जानी की कोशिस कर रहे थे सनी देव उसको करवाने की कोशिस कर रहे थे सनी देवता उस गुप्त सत्रू का ही नास कर देगे उसका कोश चलने ही नहीं देगे वो साजिस करते करते मर जाएगा लेकिन आपका बाल भी बाका नहीं कर बाएगा सनी की साथमी द्रिष्टी सप्तम भाव पर में जिसके कारण से ये भी आचीत फाइनल हो जाएगी या बात आगे बढ़ेगी अथ्वा डेट फाइनल हो जाएगा या बिवाह ही हो जाएगा तो यह सनी देव के कारण ऐसा हो तामपत जीवन को भी बढ़ियां रखने का प्रयास करेंगे और सनी देव की दसम दिरिष्टी जो है दसम भावपर में जो लोग सरकारी नौकरी की तयारी कर रहे थे सनी देव की बिसेश किरपा उन पर में भी लागू होगी और सरकार से प्रबल लाव का योग बन जाएगा इस समय में अगर कोई एकजाम दे रखा है इंटर्विव दे रहे हो कुछ भी ऐसा कर रहे हो रिजल्ट आने वाला है और जन्म कुंडली में अगर सरकारी नौकरी का योग है राज योग है तो सनी देव का सपोर्ट मिल गया और आपको यहाँ पर में सरकारी नौकरी किलियर करने से कोई नहीं रोक सकता तो सनी देव के लिए किसी भी प्रकार के उपाय को करने की आवज सकता नहीं है हर मामले में सनी देव आपको बर्हियां रिजल्ट देने वाले हैं सनी के बाद अब राहू और किर्प राहू आपके कुंडली के पंजम भाव में उच्चिके बैठे हुए पुत्र प्राप्ती का तो अवस्य योग बना रहे हैं राहू लेकिन अगर इस महिने में किसी का डिलेवरी होने वाला है मकर रासी का विक्ती तो उसको संतान प्राप्ती में ज्यादा परिसानी का सामना करना पड़ेगा ज्यादा कष्ट का सामना करना पड़ेगा उसका पैसा भी माइनस में जा सकता है बहुत खर्चा हो सकता है और दूसरे मामले में राहू फाइदा जरूर देगा लेकिन पेट से समंधित प्रिसानी देगा और आपको मैं बता दू कि यहां पर में कुछ आपको डैमेज करेगा अचानक से धनानी भी करवा देगा पांचमी द्रिष्टी इसकी एक दो तीन चा पर में तो लाहू भी दिलवाएगा कुछ उपलब्दी की प्राप्ती भी करवाएगा मनो कामनाओं की पूर्ती में करवाएगा राहू की जो नौमी द्रिष्टी है आपके मस्तक पर में तो दिवाग में युकती और जुगार वाली आइडिया जो है यह बहुत देगा जो लोग फिल्म बगेरा लिखने की सोच रहे थे अत्वा कुछ भी मोवी से समय करेक्टर लिखने का उनके लिए बरा मदद करेगा के तू भी उच्च का एकादस भाव में बैठा हुए यह भी बहुत बढ़िया लिए जलतेगा आपके लाप में बिर्धी आय में बिर्धी मन काम नाहों की पूर्ति सिनियर्स का सपोर्ट पूत्रोधुदामाद का सुख भी दिलवाएगा और पंचम द्रिष्टी एक दो तीन चार 5 तीसरे समय बहाव में जुनियर्स का भी कुछ सपोर्ट दिलवाने की कोशिस करेगा सुरी की प्रभाब को भी कम करने का प्रयास करे बिद्या गुद्धी की प्राप्ति भी करवाएगा और नौमी द्रिष्टी जो है सब्तम भाव पर में लीजिए यहां से भी आपके विवाह का योग बन गया बोलिए राधे राधे लेकिन योग तो बना लेकिन इस योग में यह थोड़ा सा परेसानी उत्पन कर देगा अं करने में हमारा साथ से आठ गंटे का समय जाता है आप जानते ही हो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा अगर अच्छा लगा सचाई नजर आई हमारी मेहनत आपको पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके इसके सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू थैंक यू सो मच जैहिंद बंदे मात्रम वोलिये राधे राधे